नमस्कार, kathamanch में आपका स्वागत है। kathamanch में मैं आज आपके लिए लेकर आया हूँ वैशाख पूर्णिमा व्रत कथा। हिंदू धर्म में vaishakhmas को बहुत ही पवित्र महीना माना जाता है। इस मास की पूर्णिमा को स्नान, दान, पुण्य और व्रत करने से विशेष लाभ प्राप्त होता है। वैशाख पूर्णिमा के दिन ही महात्मा बुद्ध का जन्म हुआ था, इसलिए इसे बुद्ध पूर्णिमा भी कहते हैं। पुराणों में वैशाख पूर्णिमा को अत्यंत फलदायी और पवित्र माना गया है। मित्रों, कथा शुरू करने से पहले मेरा आपसे निवेदन है कि कृपया कथा को पूरा सुने, अंत तक सुने और पसंद आने पर लाइक करें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कथा, वैशाख पूर्णिमा व्रत कथा। एक बार माता यशोदा ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कि हे कृष्ण, तुम सारे संसार के पालक हो। तुम मुझे आज ऐसे व्रत के बारे में बताओ जिससे स्त्रियों को मृत्युलोक में विधवा होने का भय न रहे और वह व्रत सभी मनोकामना पूर्ण करने वाला हो। भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि सुनिए माता, मैं आपको विस्तारपूर्वक सब बताता हूँ। सौभाग्य की प्राप्ति के लिए स्त्रियों को बत्तीस पूर्णमासियों का व्रत करना चाहिए। इस व्रत को करने से सौभाग्य, संपत्ति और संतान की रक्षा होती है। इस व्रत की कथा सुनने मात्र से पुण्य प्राप्त होता है। माता यशोदा ने भगवान कृष्ण से कथा सुनाने का आग्रह किया। तब भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि धरती पर प्रसिद्ध राजा चंद्रहास्य की एक सुंदर नगरी का नाम कातिका था। वहाँ पर धनेश्वर नाम का एक ब्राह्मण रहता था। उसकी पत्नी का नाम रूपवती था। ब्राह्मण धनेश्वर के यहाँ धन धान की कोई कमी नहीं थी, किंतु संतान का सुख उन्हें अभी तक प्राप्त नहीं हो पाया था। एक समय एक योगी उसी सुंदर कातिका नगरी में आया और भिक्षा मांगकर अपना जीवन यापन करने लगा। वह योगी नगर में सभी घरों से भिक्षा मांगता था, किंतु ब्राह्मण धनेश्वर के घर कभी भिक्षा मांगने नहीं गया। एक दिन ब्राह्मण ने योगी से पूछा कि महाराज, आप सारे नगर से भिक्षा लेते हैं, किंतु मुझ ब्राह्मण से क्या पाप हुआ जो आप भिक्षा नहीं लेते? तब योगी ने कहा कि मैं निसंतान के घर की भीख पतितों के अन्न के समान हो जाती है और जो पतितों का अन्न खाता है वह भी पतित हो जाता है। चूँकि तुम निसंतान हो, इसलिए मैं तुम्हारे घर से भिक्षा नहीं लेता। धनेश्वर यह सुनकर बहुत दुखी हुआ। हाथ जोड़कर योगी के पैरों में गिर पड़ा और निवेदन किया कि संतान प्राप्ति का कोई उपाय बताइए महाराज। तब योगी जी ने कहा कि ब्राह्मण, तुम देवी चंडी की आराधना करो, तुम्हें जरूर संतान की प्राप्ति होगी।
भगवान ने घर पहुंचकर सारा वृतांत अपनी पत्नी को बताया और स्वयं वन की ओर प्रस्थान कर गए, जहां उसने चंडी देवी की उपासना और उपवास किया। सोलहवें दिन देवी ने ब्राह्मण को सपने में दर्शन दिए और कहा कि हे धनेश्वर, जा तेरे यहाँ पुत्र होगा, लेकिन अठारह वर्ष की आयु में उसकी मृत्यु हो जाएगी। यदि तुम दोनों पति पत्नी बत्तीस पूर्णिमा व्रत श्रद्धापूर्वक और विधिपूर्वक करोगे तो वह दीर्घायु हो जाएगा। देवी ने कहा, जितनी तुम्हारी सामर्थ्य हो उतने आटे के दिए बनाकर शिव जी का पूजन करना, लेकिन पूर्णमासी बत्तीस होना चाहिए। प्रातःकाल इस जगह पर एक आम का वृक्ष दिखाई देगा। तुम उस वृक्ष के फल को तोड़कर शीघ्र अपने घर चले जाना और अपनी स्त्री को सारा वृत्तांत बताना। ऋतु स्नान के बाद स्वच्छ होकर शंकर जी का ध्यान करते हुए वह फल को खा लेगी। धनेश्वर के अनुसार उसकी पत्नी ने वैसा ही किया। देवी जी की कृपा से उसे एक पुत्र प्राप्त हुआ। उन्होंने उसका नाम देवीदास रखा। देवी की आज्ञा के अनुसार उसकी पत्नी ने बत्तीस पूर्णमासी के व्रत रखना शुरू कर दिए। जब देवीदास का सोलहवां साल लगा तो देवीदास के पिता को चिंता सताने लगी कि कहीं उनके पुत्र की मृत्यु उनकी आंखों के सामने न हो जाए। यदि ऐसा हुआ तो वह ऐसा कैसे सहन कर पाएंगे। इसलिए ब्राह्मण ने देवीदास के मामा को बुलाकर देवीदास को एक वर्ष के लिए विद्या अध्ययन हेतु काशी भेज दिया। देवीदास को विद्या अध्ययन के लिए काशी रवाना करने के बाद धनेश्वर ने अपनी पत्नी के साथ माता भगवती के सामने मंगल कामना एवं दीर्घ आयु के लिए भगवती की आराधना की पूर्णमासियों का व्रत प्रारंभ किया। इस प्रकार उन्होंने बत्तीस पूर्णमासियों का व्रत पूरा कर लिया। उधर काशी जाते समय रास्ते में मामा और भांजे रात बिताने के लिए एक गांव में ठहरे थे। वहां पर एक ब्राह्मण की लड़की देवीदास को अपना पति मानकर विवाह करने को कहने लगी, लेकिन देवीदास अपनी आयु के बारे में बताता है। लेकिन लड़की कहती है कि जो गति आपकी होगी वही मेरी होगी। लड़की की जिस ब्राह्मण लड़की के पिता ने देवीदास से अनुरोध किया और देवीदास ने उसका अनुरोध स्वीकार कर लिया और उसकी लड़की से शादी कर ली। लेकिन काशी जाते हुए उसने अपनी पत्नी को तीन नगों से जड़ी एक अंगूठी और रुमाल दिया और कहा कि मेरा मरण और जीवन देखने के लिए एक पुष्प वाटिका बना लो। जब मेरा प्राण अंत होगा तो ये फूल मुरझा जाएंगे। ये फिर से अगर हो, हरे हो जाएं तो जान लेना कि मैं जीवित हूँ। इतना कहकर देवीदास अपने मामा के साथ काशी चला जाता है। काशी में कुछ समय बीतने के बाद एक दिन एक सांप देवीदास को डसने आता है, लेकिन वह उसे डस नहीं पाता, क्योंकि यह व्रत का प्रभाव था जो उसकी माता ने पहले ही पूर्ण कर चुकी थी। सांप के बाद काल स्वयं वहां आया और देवीदास के शरीर से प्राण निकालने लगा, जिससे वह मूर्छित होकर जमीन पर गिर गया।
यह देखकर वहाँ माता पार्वती के साथ शंकर जी आए। माता पार्वती ने शंकर जी से कहा कि इसकी माता ने पहले ही बत्तीस पूर्णमासी व्रत पूर्ण कर लिए हैं, आप इसको प्राणदान दे दो। इस प्रकार शिव जी उसे प्राणदान दे देते हैं। सोलहवां साल बीत जाने पर देवीदास अपने मामा के साथ काशी से वापस अपने घर की ओर चल दिया। रास्ते में उसकी पत्नी मिलती है। कुछ समय अपने ससुर के साथ रहकर बहुत से उपहार लेकर पत्नी और मामा के साथ वह अपने घर को चल देता है। जब वह नगर के निकट पहुंचता है तो जानने वालों ने उसे देखकर यह खबर उसके पिता तक पहुंचा दी। खबर सुनकर उसके पिता माता बहुत खुश हुए। पुत्र को सकुशल वापस पाकर धनेश्वर ने बहुत बड़ा उत्सव मनाया, नगर भोज का आयोजन किया। अंत में भगवान श्री कृष्ण ने कथा समाप्त करते हुए माता यशोदा से कहा कि धनेश्वर बत्तीस पूर्णमासी के प्रभाव से पुत्रवान हुआ। जो व्यक्ति या स्त्री इस व्रत को करते हैं, जन्म जन्मांतर के पापों से छुटकारा प्राप्त कर लेते हैं। और जो व्यक्ति इस कथा को श्रवण करता है, मृत्यु उससे दूर से दूर होती जाती है। तो मित्रों, ये थी आज की कथा। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो कृपया लाइक कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। देखने के लिए धन्यवाद।